Hello friends, FCI AG3 का notification आ चुका है और उसका form filling भी ओ चुका है अब exam है January में तो इसके regarding बहुत सारे aspirants को एक doubt ये है कि इसका process कितना लंबा होता है क्योंकि बहुत सारे लोगों को लगता है कि जो banking exam से वो तो काफी fast selection process होता है लेकिन FCI का जब notification आया था और जब joining आईगी तब तक में कितना time approximate लग जाता है तो ये मैंने अपने कुछ FCI के friends से भी पूछा और मैंने last 2019 का देखा पूरा notification से लेके किस किस date पे कौन-कौन से phase 1, phase 2 कब-कब conduct होए थे तो जो last year का notification था उसको साथ में लेके मैं इस year के notification से आपको एक approximate बताऊंगी कि कब-कब इसका कौन-कौन सा phase 1, phase 2 हो सकता है तो अगर हम FCI AG3 2019 के notification की बात करें तो वो आया था February 2019 23rd Feb को और इस बार जो notification आया है वो आया है 6th September 2022 मतलब अब आप देखें जो phase 1 का exam 19 में हुआ था वो चार दिन चला था 31st May 2019, 1st June, 2nd June, 3rd June चार दिन चला था Feb में notification आया था और June में exam हुआ था June starting में तो इस से आप देख सकते है चार महिने का gap था और अभी भी वही है अभी भी notification में tentative यही लिखा हुआ है कि January 2023 में exam होगा तो इस से आप यह देख सकते हैं कि चार महिने का gap तब था तो अभी भी January में या तो January starting या mid में exam conduct हो सकता है अब phase 1 का result 2019 में 8th July 2019 को आ गया था इसका मतलब कि जो gap है वो जादा दिन का नहीं था लगबग एक महिने में result आ गया था phase 1 का तो अगर इसके हिसाब से हम देखे तो जो इस बार phase 1 होगा उसका result February तक आ सकता है January में exam हो जाएगा और February तक result आ सकता है अब पिछली बार phase 2 का exam होगा था 27th July 2019 को मतलब result आया phase 1 का और उसके लगबग 20 दिन बादी phase 2 का exam conduct हो गया तो इससे हमें ये पता लग सकता है कि जो phase 2 का exam है उसमें जादा gap आपको phase 1 से देखने को नहीं मिलेगा phase 2 का exam February end या March starting में होने के chances है अगर हम last notification का देखें तो तो अगर हम देखें तो January और February एक के बाद एक phase 1 और phase 2 आ सकता है तो अभी आपके पास जादा time नहीं बचा है November start हो गया है तो November अगर आप देखें तो November और December दो महीने आपके पास है दो महीने आपको phase 1 और phase 2 दोनों की तयारी साथ में करनी है पिछली बार लेकिन जो phase 2 का result है वो काफी लेट आया था अप्रॉक्सिमेट 6 months बार आया था 8th January 2020 को लेकिन उस टाइम COVID की situation भी थी तो हो सकता है कि इस कारण से result में delay हुआ हो तो July में जो exam हुआ था उसका जो result है वो January में आया था और उनका जो document verification है वो June में हुआ था वो भी COVID के कारण ही हुआ था थोड़ा postpone होके June around हो था और उसके बाद 1-2 महीने बाद posting गई थी तो पिछली बार जो यह process ने लगबग 1-5 साल के बीच इसको पूरा लग गया था तो अगर हम देखे इस साल तो phase 1, phase 2 यह सब तो साथ में हो जाएगा phase 2 का result का जो trend है वो last year जैसा last time जैसा मुझे नहीं लगठा की रहना चाहिए क्योंकि six months बहुती लंबा time है result आने के लिए तो अगर आप देखे तो फिर भी हम यह देख सकते हैं कि एक साल में आपकी पूरी जो पोस्ट इंगे वो आने के chances हैं क्योंकि इस बार covid के situation नहीं है पिछली बार covid के situation थी तो थोड़ा अलग था क्योंकि exam IBPS कंड़क करवा रहा है और IBPS अगर exam कंड़क करवाता है तो इतन स्लो प्रोसस नहीं होती है फिर भी अगर हम जादा से जादा इसको लेके चले तो एक साल में इसकी जो नोटिफिकेशन अभी आया था सेप्टेंबर में तो अगले साल के सेप्टेंबर तक आपकी जॉइनिंग आ जाएगी तो I hope कि आपको इससे यह ना लगे कि इस exam में ब तो general studies के कुछ sources है जो मैं आपको बताऊंगे और कैसे तयारी करने है general studies की वो next video में आपके साथ share करेंगे so thank you so much for watching this video and don't forget to like share and subscribe this youtube channel thank you so much